नमस्कार, मैं सुशीला राय डिमरी, Roz ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं अपनी रसोई में सोयाबीन या जिसे चंक्स या न्यूट्रेला भी कहते हैं, इसकी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले सोयाबीन में नमक डालकर एक उबाल आने तक उबाल लेंगे। ठंडा होने पर छन्नी से छानकर अच्छे से निचोड़कर एक साइड रख देंगे। दूसरी तरफ मैंने कढ़ाई में दो मोटे प्याज, थोड़ा अदरक, हरी मिर्च, आठ दस लहसुन की कलियां को हल्का फ्राई कर लिया है। फिर उसी कढ़ाई में सोयाबीन भी थोड़ा फ्राई कर लिया है ताकि सोयाबीन में एक स्मेल जो आती है वह चली जाए। इधर जो मैंने मोटे प्याज, लहसुन, अदरक आदि को फ्राई किया था उसका भी मैंने पेस्ट बना लिया है। अब उसी कढ़ाई में तेल डालकर थोड़ा जीरा और जो पेस्ट बनाया था उसे डालकर अच्छे से भून लिया है। तीन चार मिनट बाद कटे टमाटर और सभी बेसिक मसाले जैसे धनिया, हल्दी, नमक, गरम मसाला, कश्मीरी लाल मिर्च डालकर तेल छोड़ने तक अच्छे से पकाना है। सारे मसाले भूनने के बाद अब सोयाबीन की बड़ियाँ कढ़ाई में डालकर जितना पानी हमें चाहिए उतना डालकर 10 मिनट तक धीमी आंच पर पका लेंगे। ऊपर से चाहें तो हरा धनिया भी डाल दें। 10 मिनट बाद हमारी सोयाबीन की सब्जी बनकर तैयार है। इसे चावल, रोटी, नान किसी के भी साथ खा सकते हैं, जैसा आपका दिल चाहे। दोस्तों, इसे चाहे तो सिंपल सब्जी जैसे हम घर में बनाते हैं बना सकते हैं, पर मैंने यहाँ सभी मसालों को फ्राई करके बनाया है। इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो आप भी एक बार ऐसे ही ज़रूर ट्राई करें। तो दोस्तों, ये था मेरा आज का वीडियो। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में ऐसी एक नई जानकारी और नए वीडियो के साथ। Thanks for watching Roz ki Rasoi.